साथियों, भारत सरकार ने 31 अक्टूबर सरदार वल्लभ भाई पटेल की जन्म जयंती पर एक कार्यक्रम लिया है, एक भारत श्रेष्ठ भारत। आप जिस काम को कर रहे हैं उसमें उसकी ताकत पड़ी हुई है। भारत की जो विविधताएं हैं, ये विविधता हमारी ताकत है। दिल्ली की स्कूलों के बच्चों को पांच तमिल गीत क्यों नहीं आने चाहिए? असम के बच्चों को पांच मराठी गीत क्यों नहीं आने चाहिए? तमिल के बच्चों को पांच पंजाबी गीत क्यों नहीं आने चाहिए? ये ये हमारी ताकत है। और इसलिए एक भारत श्रेष्ठ भारत के द्वारा हर राज्य को सभी राज्यों की प्राथमिक जानकारियां हमने एक भारत श्रेष्ठ भारत के द्वारा एक डिजिटल प्लेटफॉर्म बनाने की दिशा में भी प्रयास शुरू किया है। हमने राज्यों को जोड़ा है, एक राज्य की दूसरे राज्य के साथ पैर बना रहे हैं। वो राज्य क्विज कंपटीशन करे दूसरे राज्य के संबंध में, टूर करे तो दूसरे राज्य में जाएं, एक दूसरे को जाने समझे। और जब हम हमारी इन विशेषताओं को देखेंगे, जानेंगे, तो हमें लगेगा कि हम कितने भाग्यशाली हैं। जब मैं दुनिया में कहीं जाता हूं और कहता हूं कि मेरा देश ऐसा है कि जिसमें हम सौ भाषाओं के को जानने वाले लोग हैं और सत्रह सौ से ज्यादा हमारी बोलियां हैं, तो विश्व के लोगों को आश्चर्य होता है। मैं जब उनको खान पान का वर्णन करता हूं कि दक्षिण से शुरू करें तो उत्तर तक जाते जाते कितनी विविधताओं से भरा हुआ हमारा खान पान है, कितना विविधताओं से भरा हुआ हमारे हमारे पहनाव है, ये सारी चीजें विश्व को अजूबा लगता है। लेकिन यहां तक पहुंचाने में अगर सबसे ज्यादा और सरल ताकतवर रास्ता कोई है तो कला है, संगीत है, वाद्य है, और आपने उस माध्यम को चुना है। आपके जैसी संस्था अपने स्तर पर भी इस कड़ी को बहुत आगे बढ़ा सकती है और बढ़ा रही है। आप अलग-अलग राज्यों के जिन स्कूलों में जाते हैं उन्हें आपस में अलग-अलग भाषाओं के गीत गाने के लिए, अलग-अलग भाषाएं बोलने के लिए हम कैसे प्रेरित कर सकते हैं, उनको कैसे मार्गदर्शक आप बन सकते हैं। देश को जोड़ने में, देश की एकता को बढ़ाने में ये आपके प्रयास बहुत ही सार्थक होंगे, ऐसा मेरा पूरा विश्वास है।